दोस्तों, अगर आप स्पोर्ट्स के फ़ैन हैं तो सब्सक्राइब कीजिए हमारे यूट्यूब चैनल Sports Scan को और दबाइए उस बेल आइकन को ताकि आपको स्पोर्ट्स के रिलेटेड न्यूज़ मिले सबसे पहले।
हेलो एंड welcome दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल की नई वीडियो में। दोस्तों, अगर आप भी भारत और इंग्लैंड के बीच खेले जा रहे तीसरे टेस्ट मैच की पहले दिन की हालत देखना चाहते हैं तो सबसे पहले इस वीडियो को लाइक कर दीजिए और कमेंट करके जरूर बताएं आपके मुताबिक भारत और इंग्लैंड में से कौन सी टीम तीसरा टेस्ट मैच जीतने वाली है। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों, भारत और इंग्लैंड के बीच तीसरे टेस्ट मैच का पहला दिन नरेंद्र मोदी स्टेडियम में खेला जा चुका है। दोस्तों, ये मुकाबला बहुत ही शानदार खेला जा रहा है। जैसे कि आप लोग जानते हो कि इस मुकाबले में इंग्लैंड की टीम ने टॉस जीतकर पहले बल्लेबाजी करने का फैसला लिया था, जिसमें सबसे पहले हम बात कर लेते हैं दोनों टीमों के प्लेइंग इलेवन के बारे में, जो कि वो हमें तीसरे टेस्ट मैच में खेलते हुए दिख रही हैं। दोस्तों, सबसे पहले हम बात कर लेते हैं इंग्लैंड टीम की प्लेइंग इलेवन के बारे में। तो हम आपको बता दें कि हमें इंग्लैंड टीम की तरफ से खेलते हुए दिख रहे हैं डॉम सिबली, दूसरे नंबर पर आते जैक क्रॉली, तीसरे नंबर पर आते जॉनी बेयरस्टो, चौथे नंबर पे आते जो रूट, पाँचवें नंबर पे आते बेन स्टोक्स, छठे नंबर पे आते ओली पोप, सातवें नंबर पे आते बेन फोक्स, आठवें नंबर पे आते जोफ्रा आर्चर, नौवें नंबर पे आते जैक लीच, दसवें नंबर पे आते स्टुअर्ट ब्रॉड, जबकि ग्यारहवें नंबर पे आते जेमी एडिसन। दोस्तों, इंग्लैंड टीम की प्लेइंग इलेवन है जो कि वो हमें तीसरे टेस्ट मैच में खेलते हुए दिख रही है। दोस्तों, वहीं बात की टीम इंडिया की प्लेइंग इलेवन के बारे में, तो हम आपको बता दें कि हमें टीम इंडिया की तरफ से खेलते हुए दिख रहे रोहित शर्मा, दूसरे नंबर पर आएंगे शुभमन गिल, तीसरे नंबर पर आएंगे चेतेश्वर पुजारा, चौथे नंबर पे आएंगे विराट कोहली, पाँचवें नंबर पे आएंगे अजिंक्य रहाणे, छठे नंबर पे आएंगे ऋषभ पंत, सातवें नंबर पे आएंगे वॉशिंगटन सुंदर, आठवें नंबर पे आएंगे अक्षर पटेल, नौवें नंबर पे आएंगे वॉशिंगटन सुंदर, दसवें नंबर पे आएंगे ईशांत शर्मा, जबकि ग्यारहवें नंबर पे आएंगे जसप्रीत बुमराह। दोस्तों, ये दोनों टीमों की प्लेइंग इलेवन है जो कि वो हमें तीसरे टेस्ट मैच में कंफर्म खेलते हुए दिख रही है। तो चलिए अब देख लेते हैं इस मुकाबले की पहले दिन की Highlights. दोस्तों, सबसे पहले बैटिंग करनी तो इंग्लैंड टीम की शुरुआत बहुत ही खराब रही थी। जैसे कि आप लोग जानते हो कि इस मुकाबले की पहले इनिंग में हमें बहुत ही खराब बल्लेबाजी देखने को मिली डॉम सिबली की तरफ से। तो हम आपको बता दें कि डॉम सिबली ने इस मुकाबले की फर्स्ट इनिंग में शून्य पे आउट हुए हैं। दोस्तों, इनका विकेट लिया था ईशांत शर्मा ने। दोस्तों, वहीं बात की जैक क्रॉली की, तो हम आपको बता दें कि इस मुकाबले की फर्स्ट इनिंग में हमें इंग्लैंड टीम की तरफ से शानदार बल्लेबाजी देखने को मिली जैक क्रॉली की तरफ से। तो हम आपको बता दें कि जैक क्रॉली ने इस मुकाबले की फर्स्ट इनिंग में चौरासी गेंदों में शानदार 53 रन की पारी खेली, जिसमें 10 चौके शामिल थे, लेकिन बाद में कि उनका विकेट अक्षर पटेल ने ले लिया था।
दोस्तों, जिसके बाद बैटिंग है जॉनी बेयरस्टो, तो हम आपको बता दें कि जॉनी बेयरस्टो का मुकाबला इस मुकाबले में बिल्कुल भी नहीं चला और वो इस मुकाबले में बहुत ही जल्दी आउट हो गए। तो हम आपको बता दें कि जॉनी बेयरस्टो ने इस मुकाबले की फर्स्ट इनिंग में शून्य पे आउट हुए हैं। दोस्तों, इनका विकेट लिया था अक्षर पटेल ने, जिसके बाद बैटिंग करने थे जो रूट। तो हम आपको बता दें कि पहले मैचों की तरह जो रूट का बल्ला इस मुकाबले में बिल्कुल भी नहीं चला। तो हम आपको बता दें कि जो रूट ने इस मुकाबले में सैंतीस गेंदों से सत्रह रन बना सके, जिसमें दो चौके शामिल थे, लेकिन बाद में कि उनका विकेट रविचंद्रन अश्विन ने ले लिया था। दोस्तों, जिसके बाद बैटिंग रहते बेन स्टोक्स, तो हम आपको बता दें कि स्टोक्स का बल्ला भी इस मुकाबले बिल्कुल भी नहीं चला और वो इस मुकाबले बहुत ही जल्दी आउट हो गए। तो हम आपको बता दें कि स्टोक्स ने इस मुकाबले में चौबीस गेंदों से छः रन बना सके, जिसमें एक चौका शामिल था, लेकिन बाद में कि उनका विकेट और अक्षर पटेल ने ले लिया था। दोस्तों, इसके बाद बैटिंग ने थे ओली पोप, तो हम आपको बता दें कि ओली पोप भी इस मुकाबले में ज़्यादा अच्छी बल्लेबाजी नहीं कर पाए और बहुत ही जल्दी आउट हो गए। तो हम आपको बता दें कि पोप ने इस मुकाबले में बारह गेंदों में सिर्फ एक रन ही बना सके, जिसके बाद से उनका विकेट लेता रविचंद्रन अश्विन ने। दोस्तों, जिसके बाद बैटिंग कर रहे थे बेन फोक्स, तो जैसे कि आप लोग जानते हो कि सेकंड टेस्ट मैच में हमें बेन फोक्स की तरफ शानदार बल्लेबाजी देखने को मिली थी, लेकिन वो हमें इस तीसरे टेस्ट मैच की पहले इनिंग में खराब बल्लेबाजी करते हुए दिखे हैं। तो हम आपको बता दें कि बेन फोक्स ने फर्स्ट इनिंग में अट्ठावन गेंदों में से बारह रन बना सके, जिसमें एक चौका शामिल था, लेकिन बाद में कि उनका विकेट भी अक्षर पटेल ने ले लिया था। दोस्तों, जिसके बाद बैटिंग करने थे जोफ्रा आर्चर, तो हम आपको बता दें कि आर्चर भी इस मुकाबले में ज़्यादा अच्छी बल्लेबाजी नहीं कर पाए और बहुत ही जल्दी आउट हो गए। तो हम आपको बता दें कि जोफ्रा आर्चर ने इस मुकाबले की फर्स्ट इनिंग में अट्ठारह गेंदों में सिर्फ ग्यारह रन बना सके, जिसमें दो चौके शामिल थे, लेकिन बाद में कि उनका विकेट अक्षर पटेल ने ले लिया था। दोस्तों, जिसके बाद बैटिंग कर रहे थे जैक लीच, तो हम आपको बता दें कि लीच भी इस मुकाबले में ज़्यादा अच्छी बल्लेबाजी नहीं कर पाए और बहुत ही जल्दी आउट हो गए। तो हम आपको बता दें कि लीच ने इस मुकाबले में चौदह गेंदों से तीन रन बना सके। दोस्तों, इनका विकेट भी लेता रविचंद्रन अश्विन ने। दोस्तों, जिसके बाद बैटिंग में स्टुअर्ट ब्रॉड, तो हम आपको बता दें कि ब्रॉड ने इस मुकाबले में उनतीस गेंदों से तीन रन बना सके। दोस्तों, इनका विकेट लिया था अक्षर पटेल ने, जिसके चलते इंग्लैंड की टीम इस मुकाबले की फर्स्ट इनिंग में सिर्फ एक सौ बारह रन बना सकी। दोस्तों, आपको बता दें कि टीम इंडिया की तरफ से हमें शानदार बॉलिंग देखने को मिली अक्षर पटेल और रविचंद्रन अश्विन की तरफ से। तो हम आपको बता दें कि अक्षर पटेल ने इस मुकाबले की फर्स्ट इनिंग में छः विकेट लिए, जबकि रविचंद्रन अश्विन को इस मुकाबले की फर्स्ट इनिंग में तीन विकेट मिला है। दोस्तों, एक विकेट मिला है ईशांत शर्मा को। दोस्तों, आपके मुताबिक टीम इंडिया फर्स्ट इनिंग में कितना स्कोर खड़ा करेगी, प्लीज़ कमेंट सेक्शन में अपनी राय जरूर दीजिए। दोस्तों, अगर आप इस मुकाबले की फुल हाईलाइट देखना चाहते हैं तो सिंपल से डिज्नी हॉटस्टार के ऐप पे जा सकते हैं, वहाँ पे आपको सभी मुकाबलों की फुल हाईलाइट देखने को मिल जाएगी, वही बिल्कुल फ्री में। दोस्तों, अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करें और कमेंट करके जरूर बताएं आपके मुताबिक तीसरा टेस्ट मैच कौन सी टीम जीतने वाली है। और अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं करा है तो जल्दी चैनल को सब्सक्राइब कर ले, इस बेल आइकन को जरूर दबाएं। तो मिलते हैं मैं नेक्स्ट वीडियो में।